एक देश को बांधे रखने के लिए, उस देश की नींव को मजबूत रखने के लिए अगर किसी की ज़रूरत है तो वो उस देश की नारी की, उस देश की बेटी की। तो कहानी कामयाबी की इस खास कार्यक्रम में आज आपको एक ऐसी ही बेटी से हम मिलवाने वाले हैं जिसके बुलंद हौसलों से आपको कहीं ना कहीं एक जिज्ञासा होगी जानने के लिए कि उसके जीवन की कामयाबी आखिर है क्या। तो आज की इस खास पेशकश में हमारे साथ पूनम भटनागर जुड़ी हैं। सबसे पहले पूनम जी, बहुत बहुत स्वागत है Khabrain Abhi Tak में आप।
Thank you so much.
तो पूनम जी, आज आपके जीवन के बारे में जानेंगे, आपके जीवन की कामयाबी के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले जितनी भी देश की बेटियां इस कार्यक्रम को देख रही हैं, जितनी भी देश की शक्ति अगर कहें नारियां इस कार्यक्रम को देख रही हैं, उनके लिए आप एक मिसाल कैसे हैं, क्या कुछ उन्हें समाज में रहने के लिए ज़रूरी है और किन किन चीज़ों की ज़रूरत है उनके हौसले को बुलंद करने के लिए, वो जानना चाहेंगे।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि मैं एक नॉर्मल महिला हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, जन्म लिया है एक महिला का। और शुरुआत माँ बाप से करूँगी क्योंकि माँ बाप के थ्रू मैं इस जीवन में आई। आ, मेरे फादर मेरे से बहुत अटैच थे और क्योंकि मैं इकलौती हूँ घर में, सबसे छोटी हूँ घर में, तो मेरे फादर, छोटी सी बात बताना चाहूँगी क्योंकि वैसे तो पर्सनल है, बट मुझे बतानी चाहिए क्योंकि सभी बेटियों के इससे हौसले बढ़ेंगे और कहीं ना कहीं माँ बाप को भी इससे ज्ञान प्राप्त होगा कि हमें भी अपनी बेटियों के लिए ऐसा करना चाहिए। मेरे फादर नास्तिक थे, वो भगवान को बिल्कुल नहीं मानते थे। तो कहीं ना कहीं आ, उनके मन में जब तीन मेरे भाई हो गए तो उन्होंने कहा अब मुझे एक बेटी चाहिए। तो वो भगवान से एक वादा करके आए कि भगवान मैं तेरी पूजा जब भी करूँगा जब तू मुझे बेटी देगा। और इत्तेफाक से उनकी ये इच्छा पूरी हुई, वो मुझे वैष्णो देवी लेके गए और इस तरीके से उन्होंने उस दिन से अपने भगवान को मानना शुरू किया। तो कहीं ना कहीं बेटियों का बहुत अहम रोल है और बेटियों को जिस तरीके से हम पूजते हैं आ, उस उनको पूजने लायक भी हैं, क्योंकि समाज में इतना काम करना, इतनी जिम्मेवारियाँ निभाना, इतनी बखूबी शांति से रहकर और एक पेशेंस रखकर हर काम को करना, मैं समझती हूँ एक औरत के ही बस में हो सकता है। एक पुरुष इस काम को नहीं कर पाता क्योंकि उसके पास जिम्मेवारी ज़रूर होती है, पर वो एक इच्छा शक्ति कह सकते हैं या एक पेशेंस कह सकते हैं, वो शायद उसमें कमी होती है।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात और बहुत बड़ी बात आपने कही कि नारी के पास ही वो शक्ति होती है एक संयम रखने की। और जिस तरीके से एक हौसले की हमने बात की कि हौसले बुलंद होने चाहिए तभी उसके पंखों को उड़ने के लिए, एक उड़ान वो भरने के लिए सक्षम हो पाएगी। तो आज के इस कार्यक्रम में आपकी पूरी कामयाबी की कहानी हम जानना चाहेंगे। सबसे पहले आप जितने भी दर्शक इस वक्त इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, आपको बता दूं कि पूनम जी एक सोशल वर्कर है, लेकिन सोशल वर्कर रह के उन्होंने समाज के लिए क्या किया है, बेटियों के लिए क्या किया है, नारियों के लिए क्या किया है, वो जानेंगे। लेकिन सबसे पहले शुरुआत कहां से की वो बताइए।
देखिए, मेरी शादी हुई 87 में। मैं उस समय पढ़ाई कर रही थी और इत्तेफाक से शादी हो गई तो मुझे अपने ससुराल आना पड़ा। लेकिन मैं अपने ससुराल का और अपने हस्बैंड का बहुत thank you अदा करना चाहती हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे जिस मुकाम पे मैं आज हूँ वो मेरे ससुराल की और मेरे हस्बैंड की देन है। मैं जब शुरुआत हुई शादी के बाद, जब मैंने अपने हस्बैंड से कहा, अपने इन लॉज से कहा मुझे जॉब करनी है, तो उन्होंने एक बारी के लिए भी मना नहीं किया। उन्होंने कहा ठीक है, तुम पढ़ी लिखी महिला हो, तुम्हें समाज में जाना चाहिए। तो मैं समाज में घर से बाहर निकली और मैंने 21 साल गुड़गांव के डिफरेंट स्कूल्स में अपनी सेवा प्रदान करी। 21 साल के बाद जब मेरी मदर इन लॉ की डेथ हुई तो मुझे इत्तेफाकन स्कूल को छोड़ना पड़ा, क्योंकि उसके बाद मैं स्कूल को कंटिन्यू नहीं कर पा रही थी। फिर सोचा कि घर बैठकर, क्योंकि पढ़ा लिखा इंसान जब हो जाता है और इतनी डिग्रियां वो प्राप्त कर लेता है, और इसमें सबसे बड़ी, देखिए मैं सिर्फ ग्रेजुएट आई थी अपने ससुराल में, उसके बाद मैंने एमए करी, एमएड करी, एलएलबी करी, उसके अलावा बीएड करी, जितनी भी मैंने डिग्रियां प्राप्त करी वो मेरे हस्बैंड और मेरे इन लॉज की वजह से जो मैं इतना पढ़ पाई। और उसके बाद फिर मैंने कहा कि मुझे घर नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि जब पढ़ी लिखी महिला घर घर बैठती है तो उसे कहीं ना कहीं बहुत चीज़ें काटती हैं। तो फिर मैंने कहा चलो हस्बैंड का प्रोफेशन लॉयर का है, क्यों ना वकालत की जाए। तो मैंने काफ़ी बड़ी उम्र में वकालत की और आ, छोटे बच्चों के साथ, कह सकते हैं इक्कीस बाईस साल के बच्चों के साथ बैठकर मैंने जब परीक्षा दी तो मुझे उस समय गर्व भी होता था कि मैं
तो पूनम जी, ये वही बात हो गई, कह सकते हैं कि पढ़ाई करने की कोई उम्र नहीं होती, कोई सीमा नहीं होती। तो जब आपने वकालत शुरू की तो उस वक्त आपने ये सोचा नहीं कि अपने से कम उम्र के बच्चों के साथ बैठकर पढ़ना होगा, परीक्षाएं देनी होंगी, उन चीज़ों को साइड में रख के आपने इसकी शुरुआत की।
बिल्कुल साइड में रखा। और जब मैं एग्ज़ाम देती थी तो मैं देखती थी कि वो बच्चे स्लो लिख रहे हैं और मैं बड़ी फास्ट लिखती थी, तो मुझे गर्व होता था कि आज मैं उनके उनसे आगे ही बढ़ रही हूँ। तो वकालत करने के बाद फिर मैंने कहा कि अब वकालत का कैसे इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि कोर्ट में जाना इतना मुनासिब नहीं था। तो मैंने सोचा जो मैंने वकालत की है तो क्यों ना मैं वो वकालत अपने गरीबों के लिए यूज़ करूं। तो मैं उन महिलाओं के लिए काम करती हूँ जो नीडी होती हैं, जिनको ज़रूरत होती है, आ, कहीं ना कहीं केस में वो बेचारी फंस जाती हैं या पारिवारिक झगड़े में फंस जाती हैं, या वो किसी ना किसी ऐसे रूप में अपने आप को महसूस करती हैं जहाँ उनको एक वकील की ज़रूरत पड़ती है।
तो ज़्यादातर कह सकते हैं कि महिलाओं की ज़रूरतों को देखते हुए आप उनका सहयोग करती हैं। लेकिन सभी दर्शकों को मैं आपको बताना चाहूँगी कि जो पूनम जी हैं वो महिलाओं की मदद तो करती हैं, उनके केसेस को सॉर्ट आउट करती हैं, लेकिन इसी के साथ वो फ्री में उनकी मदद करती हैं, उनके केस को लड़ती हैं और बिना किसी फीस के उनकी मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहती हैं। तो कभी ऐसा कोई वाक्य जीवन में हुआ हो, किसी ऐसी ही महिला का आपने साथ दिया हो जिससे कोई सीख मिली हो?
नहीं, बिल्कुल बहुत महिलाओं का साथ दिया। मैं एक एग्जांपल कोट नहीं कर सकती क्योंकि गुड़गांव में बहुत सारी ऐसी बच्चियां हैं जो मुझे आज याद करती होंगी, क्योंकि मैंने उनका मीडिएशन और काउंसलिंग करके दोनों पक्षों का उनको उनका घर बसा दिया। तो मुझे भी इंटरनली बहुत खुशी होती है। मैंने पैसे नहीं लिए, मुझे मालूम है कि मैंने अर्निंग कुछ नहीं की, लेकिन उनका जो प्यार मुझे मिला या उनकी जो दुआएँ मुझे मिली वो आज तक मेरे साथ चल रही हैं। तो मैं कोशिश करती हूँ कि ऐसी महिलाएँ जिनको मेरी ज़रूरत है, मैं खुलेआम आपके चैनल से भी कहना चाहती हूँ कि जिनको मेरी ज़रूरत है वो मेरे पास आएँ, हो सकता है मैं उनकी मददगार सिद्ध हो सकूँ।
तो पूनम जी, पैसे नहीं कमाए लेकिन कहीं ना कहीं रिश्ते कमाए हैं, संबंध कमाए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, संबंध बहुत कमाए हैं और आज आपके साथ बैठी हूँ, इतनी वार्तालाप कर रही हूँ, तो वो इसी का नतीजा है कि मैं आज गुडविल कमा के बैठी हूँ और लोग मेरे गुडविल से ही जानते हैं। आज मैं बहुत संस्थाओं से जुड़ी हूँ, बुज़ुर्गों के लिए मैं काम करती हूँ, बच्चों के लिए मैं काम करती हूँ और जिनसे भी मैं, जहाँ मैं अपने आप को प्रूव कर सकती हूँ कि हाँ मैं मददगार हूँ, तो मैं वहाँ चली जाती हूँ, मुझे कोई हिच नहीं होता। लेकिन हाँ, रिस्पेक्टफुली मैं सब जगह जाती हूँ, काम करती हूँ और मैं, मेरा एक बहुत ओपन फंडा है कि काम करने के लिए जीवन बना है, काम इंसान को करना चाहिए। जो आपकी शक्ति, जो आपको भगवान ने दिया है, उसे खुले दोनों हाथ से लोगों तक पहुँचाना चाहिए। यही मैं अपने ध्येय को लेके चलती हूँ और यही मेरे को परिवार से सीख भी मिली है।
तो पूनम जी, आपने बताया कि बहुत जल्द अचानक से शादी हो गई, सोचने तक का भी वक्त नहीं मिला, लेकिन उससे पहले अपने पारिवारिक माहौल के बारे में बताइए, क्योंकि बीइंग अ गर्ल बहुत सारी जिम्मेवारियां होती है लड़की के ऊपर, अपने परिवार वालों की भी, और उसके साथ खुद के टैलेंट को लेकर चलना या फिर खुद जो सोचा है कि मुझे ये करना है, उन सभी चीज़ों को लेकर परिस्थितियाँ अनुकूल थी या नहीं?
नहीं, मेरे, मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ और मेरे फादर एक अर्निंग सोर्स थे और हम तीन भाई और एक बहन है। और फादर ने कभी हमें ये महसूस होने नहीं दिया कि किसी चीज़ की कमी है, ख़ास तौर पे मुझे तो नहीं होने दिया क्योंकि मुझे उन्होंने बड़े नाज़ों से पाला और आज तक भी मैं उस बात को याद करती हूँ कि मेरी सारी इच्छाएँ पूरी होती थी, भाइयों की नहीं होती थी। तो ये एक फ़ख्र की बात है कि मैंने ऐसे घर में जन्म लिया जहाँ मेरे माँ बाप ने मुझे बहुत ही अच्छे ढंग से पाला और भाइयों ने पूरा प्यार दिया, किसी ने कोई कमी नहीं छोड़ी। आज भी मेरे भाई मेरे लिए जान छिड़कते हैं।
कह सकते हैं लाडली थी आप घर की।
तो लाडली थी और आज भी लाडली हूँ। मेरे एक फ़ोन पे वो लोग यहाँ आ जाते हैं, तो मुझे इस चीज़ का फ़ख्र होता है। मैं उन, उन माँ बाप की बेटी हूँ जिनका आज मैंने नाम रोशन किया और मेरे फादर इस बात को बहुत महसूस भी करते थे कि एक बच्ची ऐसी हमारे घर में आई जिन्होंने कम से कम माँ बाप का नाम वहाँ तक पहुँचाया जहाँ शायद माँ बाप कभी एक्सपेक्ट नहीं करते। तो मैं हमेशा उनकी शुक्रगुजार रहूँगी, उनकी, उनका एहसान कभी ज़िंदगी में माँ बाप का आप उतार नहीं सकते, लेकिन कोशिश ये ज़रूर कर सकते हैं कि जीवन में जब भी कभी भी आपको मौका मिले तो माँ बाप की पूरी मदद कीजिए।
बिल्कुल, पारिवारिक सपोर्ट कहीं ना कहीं रहा है तभी शायद आप यहाँ तक पहुँच पाई हैं, लेकिन शादी के बाद सब कुछ बदल जाता है, परिवार बदल जाता है, माहौल बदल जाता है, कंडीशंस बदल जाती हैं। तो शादी के बाद कैसा माहौल रहा, सभी सपोर्टिव रहे आपको लेकर?
हाँ बिल्कुल, शादी के बाद भी बिल्कुल ऐसा ही परिवार मिला जैसा मेरा अपना था। मुझे कभी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं हुई, चाहे मेरे फादर इन लॉ थे वो मुझे बहुत प्यार करते थे, मेरी मदर इन लॉ वो बहुत प्यार करती थी, मेरी नंदें दोनों बहुत प्यार करती थी। तो मुझे कभी महसूस नहीं हुआ कि मैं किसी पराए घर में आई हूँ और मुझे हमेशा अपनी इन लॉज का, अपनी सिस्टर इन लॉज का, अपने हस्बैंड का ख़ास तौर पे बहुत सपोर्ट मिला। और उसके बाद मेरे बच्चे, मेरे दोनों बच्चों ने मुझे हमेशा सपोर्ट किया, क्योंकि कई बार ऐसा होता है सोशल एक्टिविज्म में आप कभी कहीं जा रहे हो, कभी कहीं जा रहे हो, आपके पास समय नहीं होता बच्चों के लिए, लेकिन मेरे बच्चे हमेशा मेरे सपोर्टिव रहे। अगर मैं नहीं भी थी तो उन्होंने खुद खाना बना के खाया, या जैसे भी जो भी सिस्टम को उन्होंने फॉलो किया, अपने फादर को भी खिलाया। तो ये बहुत बड़ी बात होती है। महिला देखिए घर से बाहर जब भी निकल सकती है जब उसका परिवार उसके साथ होता है, जब उसका परिवार साथ नहीं होता तो वो एक कदम भी बाहर नहीं निकाल सकती। तो बहुत ज़रूरी है इन लॉज का सपोर्ट, हस्बैंड का सपोर्ट खास तौर पे, तो वो सब मुझे मिला। तो मैं आज इस बुलंदी पे हूँ कि मैं आज समाज में जाके काम कर सकती हूँ और एक नाम मैंने कमाया है ज़िंदगी में मेहनत करके। तो मैं कोशिश करती रहूँगी जब तक जीवन है मेरा, मैं लोगों की मदद करती रहूँ और आगे बढ़ती रहूँ।
तो कामयाब होने के पीछे सबसे बड़ा जो सफलता का आपका राज है वो ये भी है कि पारिवारिक माहौल अच्छा रहा है, सकारात्मक रहा है, आपको हर किसी का सपोर्ट मिला है, चाहे वो खुद की फैमिली थी, चाहे वो इन लॉज की फैमिली थी। तो एज अ सोशल वर्कर जब आपने समाज के लिए काम करना शुरू किया तो कहाँ से ये आ, मन में आया कि नहीं मुझे समाज के लिए भी कुछ करना है और इसमें स्पेशली महिलाओं के लिए कुछ करना है?
देखिए, मैंने 21 साल स्कूल में काम किया, उसके बाद क्योंकि वो तो एक रूटीन सिस्टम था हमारा कि सुबह जाना और शाम को आ जाना, लेकिन जब से मदर इन लॉ गई तो मुझे लगा कि घर भी अकेला हो जाता है, क्योंकि बड़ों के जाने के बाद बहुत चीज़ें महसूस भी होती हैं, उनके जाने के बाद ज़्यादा महसूस होती हैं। फिर मैंने जैसे बताया कि मैंने वकालत करी, लेकिन वकालत को मैंने समाज के लिए यूज़ किया। उसके बाद फिर मैंने एक एनजीओ स्टार्ट करी। मैंने कहा मैं अगर किसी की हेल्प कर सकती हूँ तो एक एनजीओ सबसे अच्छा माध्यम है। तो मैंने 2007 में एक एनजीओ स्टार्ट करी जिसका नाम था Deepshikha society for juvenile justice and prevention of female foeticide. हम लोग फीमेल फीटिसाइड को प्रिवेंट करने के लिए काम करते रहे, हम जुवेनाइल जस्टिस के लिए काम करते रहे और आज भी हम महिलाओं की अवेयरनेस के बहुत काम करते हैं, हेल्थ चेकअप कैंप्स लगाते हैं, टाइम टू टाइम हम महिलाओं के बीच में जाकर उनको कई चीज़ों का ज्ञान देते हैं जो उनको नहीं पता था, वो जाके बातें करते हैं, जागरूक करते हैं।
तो एक तरह से जागरूक करना महिलाओं को।
और उसके अलावा सरकार भी काफ़ी सपोर्टिव रही हमें। मेरी एनजीओ को बहुत सारे प्रोजेक्ट्स भी मिले, मैं कह सकती हूँ आज से 3-4 साल पहले तक तो मिलते रहे, लेकिन अभी कहीं ना कहीं रुकावट आ गई।
हाँ,
मैं आपके माध्यम से ये भी कहूँगी कि जो एनजीओ काम करती हैं और फेथफुली काम करती हैं, सरकार को उनको मदद करना चाहिए, क्योंकि कोई भी एनजीओ बिना फाइनेंस के नहीं चल सकती और जब तक फाइनेंस नहीं होगा एनजीओ अपने तरफ से कितना लगा पाएगी और पब्लिक से इतना डिमांड नहीं कर सकते हम कि हर एक को कहें हम आप हमें पैसे दो काम करने के लिए।
हाँ, मदद करनी चाहिए।
तो सरकार को ज़रूर प्रोजेक्ट्स देने चाहिए, क्योंकि सरकार को के हाथ मजबूत करने के लिए एनजीओ होती हैं और बहुत सारी एनजीओ हैं जो सरकार का हाथ मजबूत करना चाहती हैं, उनके काम को बांटना चाहती हैं, उनके जो स्कीम्स हैं, उनकी जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनको आगे बढ़ाना चाहती हैं। तो कहीं ना कहीं सरकार का रोल अहम है। अगर वो चाहती हैं एनजीओ महफूज होकर और अच्छे ढंग से काम करें तो ज़रूर सरकारों को मदद करनी चाहिए।
बिल्कुल पूनम जी, हम भी यही उम्मीद करेंगे कि जिस दृढ़ निश्चय से, जिस इच्छा शक्ति से आप काम कर रही हैं समाज के लिए, समाज की महिलाओं के लिए, उन्हें जागरूक करने के लिए आपको वो मदद भी मिली जिस मदद की आप उम्मीद करती हैं। लेकिन पूनम जी एक चीज़ और, इतने हेक्टिक शेड्यूल के बाद घर को भी चलाना, परिवार को भी देखना और समाज के लिए काम भी करना, पैरेलली कैसे चला पाती हैं सब?
देखिए, मैं, मैं मेरे हस्बैंड और मेरे बच्चे सर्वेंट्स का हाथ का खाना नहीं खाते। ये हमारे घर की परंपरा रही है क्योंकि शुरू से ही घर में खाना बना है, तो मैंने उस सिस्टम को कभी तोड़ा नहीं। मैंने बाकी सब कुछ रखा, बट मैंने खाना अपने हाथ से बना के अभी तक खिलाया, अपने बच्चों को भी खिलाया और अपने हस्बैंड को भी खिलाया और अपने इन लॉज को भी खिलाती रही हूँ। तो कहीं ना कहीं टाइम निकालना पड़ता है, टाइम मैनेजमेंट बहुत बड़ी चीज़ है। तो मैंने हमेशा टाइम का ख्याल रखा है। मैंने कभी ये नहीं सोचा कि मैं अपने हस्बैंड को एक साइड लाइन करके अपना काम करूँ या बच्चों को साइड लाइन करके काम करूँ। कोशिश करी कि प्रायोरिटी मेरी फैमिली है, पहले हस्बैंड है, फिर मेरे बच्चे हैं और उसके बाद समाज सेवा है। हर चीज़ के लिए टाइम निकालना पड़ता है। तो हर एक को उसी हिसाब से मैंने टाइम बाउंड किया और उसी हिसाब से टाइम निकाला और आज मैं मैनेज करके चलती हूँ। तो सब चीज़ें देखती हूँ, घर भी देखती हूँ, परिवार भी देखती हूँ, अपने सोशल एक्टिविटीज़ के काम भी देखती हूँ, अपने फ्रेंड्स के साथ सोशल सर्कल है वो भी देखती हूँ और बाकी जो घर के रूटीन सिस्टम्स हैं वो भी देखती हूँ।
तो पूनम जी, कभी ऐसा आ, कोई केस या ऐसा कोई वाक्य रहा हो जिसे देखकर आपको लगा हो कि समाज में महिलाओं की जो दिशा और दशा है उसे सुधारने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आज भी समाज में आज भी कई ऐसे तबके हैं जिन तबकों की महिलाएं अभी भी खुद को असुरक्षित मानती हैं और समाज में कुछ करने की उन्हें इजाज़त नहीं है, उनके लिए क्या करना चाहेंगी?
देखिए, स्टार्टिंग हमेशा घर से होती है। अगर किसी के, जैसे मेरे पेरेंट्स थे, मेरे पेरेंट्स ने कभी नहीं रोका, मेरे इन लॉज ने कभी नहीं रोका, ना ही उन्होंने अपनी बेटियों को रोका। तो घर घर से शुरुआत हो, होती है हमेशा। कोई भी बच्चा घर से मजबूत अगर है तो उसे कोई भी समाज का आदमी नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं रोक सकता। तो सबसे ज़रूरी है कि माँ बाप को स्ट्रांग होना चाहिए, उनको अपने बच्चों पर विश्वास करना चाहिए और उनका फुल सपोर्ट करना चाहिए। अगर घर से सपोर्ट मिलती है, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का है, तो वो कहीं ना कहीं पार हो जाता है। लेकिन अगर घर ही उसको बाउंड कर देता है, आपको ये नहीं करना, आपको यहाँ नहीं जाना, आपको वो नहीं करना, तो बच्चा कहीं ना कहीं दब जाता है और वो अपनी इच्छाएं पूरी नहीं कर पाता।
क्योंकि समाज कहीं ना कहीं हमेशा अड़चने पैदा करता है।
बिल्कुल, समाज तो करेगा। देखिए, समाज इसी काम के लिए बना है। लोग हमेशा कहेंगे और कहते रहेंगे। हमें कैसे रोकना है, हम कैसे उनको रोक सकते हैं, और वो सबसे बड़ा माध्यम चुप करने का है सिर्फ पेरेंट्स। अगर पेरेंट्स साथ देते हैं, क्योंकि पेरेंट्स ही कह सकते हैं मेरा बच्चा है, मैं इसको कहीं भी भेजूँ, आपको क्या मतलब है। तो कहीं ना कहीं पेरेंट्स का सपोर्ट, पेरेंट्स का हाथ, पेरेंट्स का आशीर्वाद बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। इसीलिए बच्चों को कभी रोकना नहीं चाहिए और जो उनका कैलिबर है, जो उनकी कैपेसिटी है, जो उनका टैलेंट है, उनको हमेशा उभारना चाहिए।
बिल्कुल, क्योंकि समाज के जिस तरीके से पूनम जी ने बात की है कि समाज का काम ही बोलना है, अड़चने पैदा करना है, मुसीबतें पैदा करना है, लेकिन अगर पारिवारिक सपोर्ट कहीं ना कहीं मिल पाता है आपकी बच्चियों को, आपके बेटों को, तो एक हौसला जो है वो बुलंद होता है, आत्मविश्वास जगता है और कहीं ना कहीं इसी तरीके से वो भी कामयाब हो सकता है। चलिए यहाँ पर रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार आपको बताएंगे कि आखिर पूनम जी की कामयाबी का राज क्या है। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है कहानी कामयाबी की में। आज हम कहानी जान रहे हैं पूनम भटनागर जी की। तो पूनम जी, आप सोशल वर्कर हैं, साथ ही साथ महिलाओं की आप बहुत मदद करती हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट आप काम करती हैं। तो क्या कभी ऐसी अड़चने आई हैं इस काम को करते हुए, इस सफ़र पर चलते हुए, जिसे देखकर आपको कभी निराशा भी हाथ लगी हो?
नहीं, निराशा नहीं, क्योंकि ये मेरा इंडिपेंडेंट वर्क है, इसमें किसी की कोई इंडल्जेंस नहीं है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपके पास वक्त नहीं होता, आपके पास क्लाइंट होता है, आप नहीं उसकी मदद कर पाते, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ आउट ऑफ the time जाके कभी इवनिंग में बुला लिया, दिन में अगर टाइम नहीं है, और कभी कई बार ऐसा भी हुआ है कि नौ दस बजे मुझे बुलाना पड़ा, क्योंकि मैं चाहती थी कि उनका काम सफल हो और कहीं ना कहीं उनकी मदद हो। तो समय आपके पास वही चौबीस घंटे हैं, उसमें आप सुबह से लेकर शाम तक टाइम आप ही का है, तो उसको आप कैसे बांटती हैं, कैसे आपको उसको यूटिलाइज़ करना है, वो आप पे डिपेंड करता है, क्योंकि फैमिली भी है, आपका प्रोफेशन भी है, आपका काम भी है, आपकी सोशल एक्टिविटीज़ भी हैं, तो सबको एक साथ लेके चलने में टाइम का थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है, पर कोशिश मेरी यही रहती है।
बिल्कुल, और सबको एक साथ लेकर चल भी महिलाएं ही सकती है, क्योंकि सभी चीज़ों को मैनेज करने की एक शक्ति, जैसे कि आपने शुरुआत में कहा था, वो महिलाओं के ही पास होती है। तो पूनम जी, जिस तरीके से आप एक एनजीओ के माध्यम से काम कर रही हैं, कितना समय हो गया इस एनजीओ के एनजीओ में काम करते हुए आपको?
देखिए, अब मैं 2007 की बात कर रही हूँ तो आज 17 है, 10 साल हो गए, बिल्कुल 10 साल से हम लोग काम कर रहे हैं और चंडीगढ़ तक हमारी एनजीओ को सब लोग जानते हैं, क्योंकि हमने बहुत काम किया है। और बेसिकली मैं बता दूं, मैं स्लम के लिए काम करती हूँ। हमारी जो एनजीओ है स्लम की जो गर्ल्स हैं उनको एजुकेट करने का काम करती है, और उसमें हमने तकरीबन 600 से 650 लड़कियों को हमने एजुकेट कर दिया है, जो आज अपने पैरों पर खड़ी हैं और अपना काम स्वयं कर सकती हैं। वो दूसरी बात है कि वो पेरेंट्स ना करने दें, बट हमारा ये सिस्टम रहा है कि हम उनको इतना काबिल बना दें कि वो कहीं भी जाएँ, क्योंकि हुनर अगर आपके पास है, एजुकेशन नहीं भी है, अगर हुनर आपके पास है तो आप कहीं भी अपने अपने लेवल पे अपने अपने लिए पैसे कमा सकती हैं। तो इतना हमने उनको कामयाब कर दिया है, अब आगे उन्होंने इस्तेमाल करना है अपने हुनर को।
पूनम जी, अगर हम सिर्फ हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में कई ऐसी बेटियां हुई हैं जिन्होंने न सिर्फ देश में बल्कि विदेश में भी अपना नाम रोशन किया है, अपने हरियाणा का नाम रोशन किया है। लेकिन उसी हरियाणा में आज भी कई ऐसी जगहें हैं, कई ऐसे गांव हैं जहां पर बेटियों को आज़ादी नहीं है खुद कुछ करने की, या फिर शिक्षा की बात कर ले तो पढ़ाई की भी इजाज़त कहीं ना कहीं मिल नहीं पाती और खुद उन्हें समाज में बाहर निकलने की भी इजाज़त नहीं होती, क्योंकि एक माहौल बना हुआ है शुरू से, एक सोच बनी हुई है कि बेटियों को पढ़ लिख कर क्या करना है, आगे जाके शादी ही करनी है। तो आप स्पेशली महिलाओं के लिए काम कर रही हैं, उनको जागरूक करने के लिए काम कर रही हैं, तो ऐसे लोगों को क्या संदेश देंगी?
नहीं देखिए, मैं थोड़ी सी तारीफ़ इसमें बीजेपी की करूँगी, क्योंकि जब से बीजेपी सरकार आई है कहीं ना कहीं बेटियों के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है और काफ़ी परिवर्तन भी आया है। अगर हम कन्या भ्रूण हत्या की बात करें तो काफ़ी सारी अच्छे रिजल्ट्स भी आ रहे हैं, और कहीं ना कहीं पढ़ाई की बात करें तो कहीं ना कहीं मैं सोचती हूँ सरकार कोशिश कर रही है कॉलेज खोलने की, स्कूल्स खोलने की, लड़कियों को एडमिशन्स देने की, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाने की, जो जो मैक्सिमम हो सकता है सरकार कोशिश कर रही है।
लेकिन इसके बावजूद भी अगर लड़कियां नहीं पढ़ती हैं तो कहीं ना कहीं मैं समझती हूँ पेरेंट्स की कमी है। और पेरेंट्स को मैंने पहले ही कहा कि पेरेंट्स का सपोर्ट है तो फिर कोई भी समाज, कोई भी गांव, कोई भी परिवार आपको रोक नहीं सकता। तो सबसे बड़ी जिम्मेवारी सबसे पहले पेरेंट्स की है कि वो कोशिश करें कि अपनी बच्चियों को पढ़ाएं, क्योंकि बच्ची अगर पढ़ती है तो सभी कहते हैं कि दो घर पल जाते हैं, दो घर पढ़ जाते हैं, क्योंकि एजुकेटेड जो मदर होती है वो अपने बच्चों को भी पढ़ाती है, साथ साथ अपनी अपनी भी देख रेख करती है। तो कहीं ना कहीं मैं समझती हूँ लड़कियों को पढ़ाना आज की तारीख में बहुत बहुत है।
बिल्कुल, एक, एक महिला पढ़ी लिखी होगी तो एक पूरा परिवार पढ़ लिख सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल, आप देखिए ना, आज पढ़ी लिखी महिलाएं तो आज घर से बाहर भी निकल रही हैं, बहुत महिलाएं politics में जा रही हैं, बहुत एजुकेशन फील्ड में जा रही हैं, बहुत वकालत कर रही हैं, हाँ। बहुत डॉक्टरी पेशा को अपना रही हैं, तो सारे प्रोफेशंस में लड़कियां घुस रही हैं और तो और पायलट्स बन रही हैं। तो आपको क्या चाहिए, एयरफोर्स में जा रही हैं।
तो पूनम जी कह, कह सकते हैं कि आ, बेटियों को जागरूक करने के अलावा, नारियों को जागरूक करने के अलावा कहीं ना कहीं परिवार वालों को भी जागरूक करने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, देखिए, और उस पर सबसे बड़ा अहम रोल मैं महिला का मानती हूँ, क्योंकि किसी भी परिवार को चलाने के लिए सबसे बड़ा हाथ जो होता है वो महिला का होता है। जो लड़की एक ससुराल में जाती है बहू बनकर, उसको ये कोशिश करनी चाहिए कि मेरे इन लॉज मेरे साथ रहें, क्योंकि जॉइंट फैमिली सिस्टम के बिना आपके परिवारों में, आपके बच्चों में संस्कार नहीं आ सकते। ये मेरा अपना मानना है और मैं भुगत भोगी हूँ इन चीज़ों के लिए, क्योंकि मैंने देखा है मेरे बच्चे जॉइंट फैमिली में रहे, आज उनके अंदर संस्कार हैं। तो मैं कोशिश करती हूँ हर महिला को ये कहने की कि कोशिश करिए अपने इन लॉज के साथ बना के रखिए और अपनी सास के साथ, अपनी नंदों के साथ खास तौर पे बना के रखिए, क्योंकि अगर महिलाओं में यूनिटी है तो मेरे ख्याल से कोई पुरुष वर्ग आपके बीच में घुस नहीं सकता।
लेकिन पूनम जी, पूनम जी आपको नहीं लगता कि आज के समाज में ऐसा देखना बहुत कम मिलता है कि लोग एक पूरे संयुक्त परिवार में कहीं रहना कम पसंद करते हैं? उन्हें लगता है कि खुद की प्राइवेसी होनी चाहिए, एक इंडिपेंडेंस उनको चाहिए माहौल।
नहीं, बिल्कुल, मैं वही आपसे कह रही हूँ, क्योंकि ये चीज़ें ख़त्म होती जा रही हैं। आज हम न्यूक्लियर फैमिली में जा रहे हैं और यही कारण है कि ना तो आप बच्चों को टाइम दे पाते हैं, ना उनको संस्कार दे पाते हैं, ना अपने घर की वैल्यूज़ बता पाते हैं, क्योंकि दोनों माँ बाप के पास टाइम नहीं होता। तो कहीं ना कहीं जॉइंट फैमिली में फ़ायदा ये होता है कि आपके कम से कम जो इन लॉज हैं वो उनको वो वैल्यूज़ दे सकते हैं, वो अपना एक्सपीरियंस दे सकते हैं जो उन्होंने कभी ज़िंदगी में जिया है। तो ये बहुत ज़रूरी है, आज आप बना के रखिए और बनाने में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। देखिए, अगर सास साथ में होती है, आप उसको मदर मानेंगी तो ही आप उसके साथ निभा पाएंगी, अगर आप नहीं मानेंगी तो वही है, लड़ाई झगड़ा होगा। तो महिलाओं को बहुत बड़ा समाज में भी रोल है, परिवार में भी रोल है, एज अ मदर भी रोल है। आपको एज अ इन सब रोल्स को देखते हुए कहीं ना कहीं महिलाओं को अपनी ताकत बुलंद करनी पड़ेगी, उनको अपनी सोच बदलनी पड़ेगी। और अगर कोई बच्ची जन्म किसी भी घर में लेती है तो महिलाओं को सबसे पहले उसका welcome करना चाहिए। अगर महिला welcome नहीं करेगी तो सबसे पहला असर उसके हस्बैंड पे पड़ेगा, फिर इन लॉज पे पड़ेगा, क्योंकि वो खुद कमज़ोर हो गई। तो महिला ही महिला को बढ़ा सकती है। ये एक बहुत बड़ा मंत्र है कि अगर महिलाओं को बढ़ाना है, एजुकेट करना है, तो एक महिला ही सशक्त बन सकती है, महिला ही सपोर्ट कर सकती है, महिला ही वो आगे बढ़ना पड़ेगा।
उसको ही कदम बढ़ाना पड़ेगा। जी, तो पूनम जी, आपका और आपके एनजीओ का लक्ष्य क्या है?
हमारा यही लक्ष्य है कि हम चाहते हैं कि जितना भी समाज में लड़कियां हैं वो पढ़ें लिखें, हमारे माध्यम से पढ़ें या किसी भी एनजीओ के माध्यम से पढ़ें, क्योंकि आज तक हमने अपनी एनजीओ में एक भी पैसा किसी से नहीं लिया। हम फ्री ऑफ कॉस्ट उनको सर्विसेज देते हैं। उसके बावजूद भी आ, कहीं ना कहीं हम उनको time to time gift provide करते रहते हैं, time to time health services provide करते रहते हैं। तो बहुत चीज़ें हैं, एनजीओ अच्छा काम करती हैं और वो फ्री ऑफ कॉस्ट काम करती हैं। तो इसलिए सरकारों को भी चाहिए कि कोशिश करें कि एनजीओ की मदद करें, क्योंकि बहुत सारे रीजंस ऐसे हैं जो एनजीओ अपने ऊपर ओट लेती है, एनजीओ बहुत काम करती हैं। तो सरकारों का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, साथ साथ समूह समाज का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। और जो लोग पढ़ना लिखना चाहते हैं वो कहीं और ना जाके संस्थाओं के साथ जुड़िए, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट काम भी मिलेगा, बढ़िया भी काम मिलेगा, एक उज्जवल भविष्य भी मिलेगा।
जी। उज्जवल, एक उज्जवल भविष्य की कामनाएं। जी, एक उज्जवल भविष्य की अगर आप कामना करते हैं तो आप एनजीओ के साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि बहुत सक्षम है ये लोग और ये चाहते हैं कि समाज जागरूक हो, देश की नारी जागरूक हो। और जिस तरीके से हौसले बुलंद करना इन्होंने सिखाया है और जिस तरीके से ये फ्री ऑफ कॉस्ट काम करती हैं लड़कियों के लिए, बहुत बड़ी और बहुत ही काबिल तारीफ ये बात है। पूनम जी, दर्शकों को क्या संदेश देंगी?
मैं दर्शकों को यही संदेश दूंगी कि देखिए, समाज कहीं ना कहीं बिखर रहा है, सबका अपना अपना अहम रोल है। पारिवारिक तौर पे, सामाजिक तौर पे आप लोग बहुत कुछ कर सकते हैं। भारत को, हिंदुस्तान को बिखरने मत दीजिए। लड़कियों के साथ जो अत्याचार हो रहा है उसमें सहयोग ये कर सकते हैं, आप कहीं गलत देखते हैं तो सपोर्ट कीजिए और कहीं ना कहीं मदद कीजिए उस लड़की की, भागिए मत। और कोशिश करिए कि हम सब लोग मिलकर रहें और आगे बढ़ें और सामाजिक संस्थाओं की जितनी आप मदद कर सकते हैं करिए, उनके साथ जुड़िए और जो कुछ आप दे सकते हैं। हर एक आदमी में टैलेंट होता है, हर एक आदमी में कोई ना कोई कुछ काम करने की कैपेसिटी होती है, तो आप सामाजिक संस्थाओं के साथ जुड़कर निःशुल्क काम कर सकते हैं। हफ्ते में एक दो घंटे निकालने हर एक के लिए आसान होते हैं, तो कोशिश करिए सामाजिक संस्थाओं के साथ जुड़िए और हमारा हौसला बुलंद कीजिए।
बिल्कुल, तो हम भी यही उम्मीद करेंगे कि जिस इच्छा शक्ति से आप ये पूरा काम कर रही हैं और जिस तरीके से आप समाज का एक अच्छा उदाहरण बनी है, लोग आपकी मदद करें, सरकार आपकी मदद करे। तो जिस तरीके से पूनम भट्टनागर ने बताया कि एक सफल इंसान बनने के लिए, कामयाब इंसान बनने के लिए उसकी शुरुआत घर से करनी पड़ती है। पारिवारिक माहौल आपका अच्छा होना चाहिए। अगर परिवार से आपको एक अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, एक सकारात्मक माहौल मिल रहा है, तो आप सफल हो पाएंगे, कामयाब हो पाएंगे और एक सफल जीवन आप जी पाएंगे। तो आज की इस कहानी में इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।